तो अब एक इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करते हैं। मैंने आपसे डिस्कस किया कि 15 घंटे हर चैप्टर के लिए पढ़ना है। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट पीस जो है वापस कर लेते हैं, NCERT की बुक प्लस NEETprep के वीडियोस, और मैं आपको बार-बार बोलता रहूंगा कि नोट्स लेने, प्लस 100 क्वेश्चंस पर चैप्टर। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, ज्यादातर स्टूडेंट जो है इसमें गोली मारते हैं, नहीं करेंगे, है ना। तो आपको जरूरी क्या है, अपनी मेहनत को रिकॉर्ड करिए। ठीक है, जब आप क्वेश्चन करें तो उसे रिकॉर्ड कर लीजिए और हर रोज उसका रिकॉर्ड मेंटेन करिए। थोड़ा आपके ऊपर एक पॉजिटिव प्रेशर भी रहेगा कि यार मुझे इतनी सारी प्रॉब्लम करनी थी, मैं क्यों नहीं कर रहा। तो उसके लिए यदि कुंदन यहाँ पे, अ, जो मेरे कैमरामैन है वो थोड़ा इधर जूम कर देंगे तो मैं बता पाऊंगा कि किस तरह से एक चार्ट पेपर बनाया जा सकता है। सिंपल सा चार्ट पेपर है जो आप, अ, अपने आर्ट के अंदर एस यू पी डब्ल्यू वगैरह के अंदर जो चार्ट वगैरह यूज करते थे, एक बार देख लीजिए। क्या कुंदन यहाँ पे दिखाई दे रहा है? ठीक है, तो देखिए इस तरह का चार्ट पेपर बना लीजिए। इसमें चार्ट पेपर बनाइए, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन खींच लीजिए और एक एक ये जो बॉक्स है ना इसमें कैप्चर करते जाइए। जैसे 21 अक्टूबर सैटरडे का है, फिजिक्स के अंदर मैंने 17 प्रॉब्लम अटेम्प्ट की, 15 सॉल्व कर ली। केमिस्ट्री में 25 प्रॉब्लम अटेम्प्ट कर ली, बा-, 22 सॉल्व हो गई। बायो में एक भी अटेम्प्ट नहीं की। 22 अक्टूबर संडे को फिजिक्स में एक भी प्रॉब्लम अटेम्प्ट नहीं की, केमिस्ट्री में 55 अटेम्प्ट की, 50 हो गई। बायो के अंदर 130 अटेम्प्ट की, 125 हो गई। ये बहुत जबरदस्त टूल है, बहुत ही सिंपल है और बहुत जबरदस्त है। ठीक है, इससे आपको क्या फायदा होगा कि आप कंटिन्यूअसली ट्रैक रख पाएंगे कि आप अपने 100 क्वेश्चन कर रहे हैं। देखिए बिना 100 क्वेश्चन के नहीं होगा, इतनी प्रैक्टिस तो चाहिए। तो आप अपने 100 क्वेश्चन कर रहे हैं नहीं कर रहे ये आपको पता चल जाएगा। इस वाले चार्ट पेपर को आपका जो कुर्सी टेबल है स्टडी रूम में उसके सामने चिपका लीजिए। आपको हमेशा घूरता रहे कि भाई मेरे ऊपर क्वेश्चन लिखो, मैं जानना चाहता हूं तुमने आज क्या किया। ठीक है, और इसके साथ मैं एक आपको एक बहुत सिंपल चीज बताता हूं। बहुत सारे बच्चों को है ना लेट के पढ़ने की आदत होती है। यदि आपको लेट के पढ़ने की आदत है तो नहीं होगा। टेबल कुर्सी लीजिए और टेबल कुर्सी की इज्जत कीजिए। जब आप उसके ऊपर बैठे हुए हैं, कुर्सी के ऊपर बैठे हुए हैं, टेबल पे पढ़ रहे हैं, दिमाग में और ख्याल ना आए, सिर्फ पढ़ना है। जैसे ही आप थोड़े डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो उठ जाइए, जाके पानी पी लीजिए, खेलने चले जाइए, पर टेबल कुर्सी पे बैठे तो सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करिए, सिर्फ उस पर फोकस करिए। यदि डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो उठ के चले जाइए, पर टेबल कुर्सी पे बैठते समय सिर्फ पढ़ाई करिए। और सामने शेड्यूल लगा लीजिए, ये आपको बहुत प्यार से देखता रहेगा। आप यदि अच्छा काम करेंगे तो आपको ये स्माइली देगा, ठीक है, और आप नहीं करेंगे तो ये बड़ा दुखी रहेगा आपसे कि भाई पढ़ लो, नहीं तो गेम हो जाएगा। और गेम क्या है NEET में? यदि आपका मौलाना आज़ाद में होगा तो साल की फीस है पांच हजार रुपए, ठीक है। यदि आपका किसी प्राइवेट कॉलेज, यूजलेस कॉलेज में होगा तो वहां पे साल की फीस है सोलह लाख रुपए। तो जैसे पुराने ज़माने में कहते थे, मर्जी है आपकी, आखिर ज़िंदगी है आपकी।